ओम शान्ती, आज 21 सप्टेंबर 2024 के बाबा के अनमोल मदूर महवा के सुनेंगे, आज की मुडली में बाबा कहे, बच्चे जैसे तुमने बाब को पहचाना है, जैसे दूसरों को भी बाब का परिचे अच्छी तरह से देना है, परन्तु बाबा को कई बार आश्च्छी लगता है, जब बच्चे ये कहते हैं, बाबा आपका परिचे देना बहुत मुश्किल है, बाबा कहे, जैसे तुमने जाना है, पहचाना है, वैसे ही सब को सुनाओ, कि बाब कौन है, कैसे आते हैं, किसके तन में आते हैं, और कैसे आकर ज्ञान सुना कर सब की सद्गती करते हैं, बाबा कहे, बाबा का परिचे देना बहुत आसान है, थोड़ा सा प्रैत्न करेंगे, तो अवश्य बाब का परिचे सब को दे सकेंगे, दूसरी बात बाबा ने कहा, तुमने अपने को भी जाना है, कि आत्मा क्या है, आत्मा कभी हद में नहीं है, लेकिन बाबा कहे, हद से पार, बेहद में जाना है, तो सुनते हैं, आज के बाबा के अनमोल मदूर महावाकिय, ओम शान्ती, मीठे बच्चे, बाप कल्प कल्प आकर, बाप कल्प कल्प आकर, तुम बच्चों को अपना परिचे देते हैं, तुम्हें भी सबको बाप का यथात परिचे देला है, आज की मुडली से प्रश्न है, बच्चों के किस प्रश्न को सुनकर बाप भी वंडर खाते हैं, उत्तर है, बच्चे कहते हैं, बाबा, आपका परिचे देना बहुत मुश्किल है, हम आपका परिचे कैसे दे, ये प्रश्न सुनकर बाप को भी वंडर लगता है, जब तुम्हें बाप ने अपना परीचे दिया है, तो तुम भी दूसरों को दे सकते हो, इसमें मुश्किलात की बात ही नहीं यह तो बहुत सहज है, अमसाब आत्में निराकार है, तो जरूर उनका बाप भी निराकार होगा ओम शान्ती, मीठे मीठे रुहाने बच्चे समझते हैं, बेहत के बाप पास बैठे हैं यह भी जानते हैं, बेहत का बाप इस रत पर ही आते हैं, जब बाप दादा कहते हैं, यह तो जानते हैं कि शिव बाबा है और वो इस रत पर बैठा है अपना परिचय दे रहा है बच्चे जानते हैं वो बाबा है बाबा मत देते हैं क्या मत देते हैं कि रुहानी बाप को याद करो तो पाप भस्म हो जाए जिसको योग अगनी कहते हैं बाप की याद को ही योग अगनी कहते हैं अभी तुम बाप को तो पहचानते हो, तो ऐसे कभी थोड़ी कहेंगे, कि बाप का परिचे दूसरों को कैसे दुँ, तुमको भी बेहत के बाप का परिचे है, तो जरूर दे भी सकते हैं, परिचे कैसे दे, ये तो प्रशन ही नहीं उड़ सकता है, जैसे तुमने बाप को जाना है, वैसे तुम कह सकते हो, कि हम आत्माओं का बाप तो एक ही है, इसमें मुझने की दरकार ही नहीं रहती, कोई कोई कहते हैं बाबा आपका परीचे देना बड़ा मुश्किल होता है अरे बाप का परीचे देना इसमें तुम मुश्किलात की कोई बात ही नहीं है जानवर भी इशारे से समझ जाते हैं मैं फलाने का बच्चा हूँ तुम भी जानते हो कि हम आत्माओं का वह बाप है हम आत्मा अभी इस शरीर में प्रवेश है जैसे बाबा ने समझाया है कि आत्मा अकाल मूरत है आत्मा को पैचानते है कि आत्मा अकाल मूरत है ऐसे नहीं उसका कोई रूप नहीं है बच्चों ने पहचाना है बिलकुल सिंपुल बात है आत्माओं का एक ही निराकार बाप है हम सब आत्मे भाई भाई है बाप की संतान है बाप से हमको वर्सा मिलता है यह भी जानते हैं ऐसा कोई बच्चा इस दुनिया में नहीं होगा जो बाप को और उनकी रचना को न जानता हो बाप के पास क्या प्रॉपर्टी है सब जानते हैं दुनिया में भी कोई बच्चा अपने बाप को जानता है उसकी रचना को जानता है उसके पास क्या प्रॉपर्टी है वो सब को जानता है यह है ही आत्माओं और परमात्मा का मेला, यह कल्यानकारी मेला है, बाप है ही कल्यानकारी, बहुत कल्यान करते हैं, बाप को पहचानने से समझते हो, बेहत के बाप से हमको बेहत का वर्सा मिलता है, वो जो सन्यासी गुरू होते हैं, उनके सिश्य को गुरू के वर्से का मालूम नहीं रहता है। विश्व की बादशाही स्वर्ग यह बाते सिवाए तुम बच्चों के और कोई की बुद्धी में नहीं है। लौकिक बाप के पास क्या मिलकरत है? उनके बच्चे ही जानते हैं। अभी तुम कहेंगे हम जीतेजी पारलौकिक बाप के बने हैं। उनसे क्या मिलता है? वह भी जानते हैं। हम पहले शुद्र कूल में थे, अभी ब्राह्मन कूल में आ गये हैं। यह नौलेज है कि बाबा इस ब्रह्मा तन में आते हैं। इनको प्रजा पिता ब्रह्मा कहा जाता है। वह यानि शुद्र बाबा तो है सब आत्माओं का फादर। इनको ग्रेट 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 ग्रेन फादर कहते हैं। बाबा कहे इनको यानि प्रजा पिता ब्रह्मा को ग्रेट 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 ग्रेंट फाधर कहते हैं, अब हम इनके बच्चे बने हैं, शिव बाबा के लिए तु कहते हैं, वहाजरा हजूर है, जानी जाननहार है, यह भी अब तुम समझते हो, वह कैसे रचना के आदी मत्यं की knowledge देते हैं, वस्साम आत्मों का बाप है, इनको नाम रूप से न्यारा कहना तो जूट है, उनका नाम रूप भी याद है, रात्री भी मनाते हैं, जैन्ती तो मनुष्य की होती है, शिव बाबा की रात्री कहेंगे, बच्चे समझते हैं, रात्री किसको कहा जाता है, रात में घोर अंध्यारा हो जाता है, अज्यान अंध्यारा है न, ज्यान सूर्य प्रक्टा, अज्यान अंधेर विनाश, अभी भी गाते हैं, परन्तु अर्थ कुछ नहीं समझते, सूर्य कौन है, कब प्रक्टा, कुछ नहीं समझते, बिन बिन तरीके से बाबा आज शिव बाबा की महिमा बताते हैं, परीचे देते हैं, वही ज्यान सूर्य भी है, लेकिन सूर्य कब प्रक्टा, कुछ नहीं समझते, बाब समझाते हैं, ज्यान सूर्य को ज्यान सागर भी कहा जाता है, बेहत का बाब ज्यान का सागर है, सन्यासी गुरु गोसाई आदी अपने को शास्त्रों की अफॉरिटी समझते हैं, वह सब है भक्ती, बहुत वेद शास्त्र पढ़कर विद्वान होते हैं, तो बाब रुहानी बच्चों को बैठ समझाते हैं, इनको कहा जाता है आत्मा और परमात्मा का मेला, तुम समझते हो, बाप इस रत में आए हुए हैं, इस मिलन को ही मिला कहते हैं, जब हम घर जाते हैं, तो वह भी मिला है, यहां बाप खुद बैठ पढ़ाते हैं, वह फादर भी है, टीचर भी है, यह एक ही पोइंट, अच्छी रिती धारन करो, भूलो मत, दाबा कही ये एक ही पॉइंट अच्छी रिती धारण करो भूलो मत अब बाप तो है निराकार उनको अपना शरीर नहीं है तो जरूर लेना पड़े तो खुद कहते हैं मैं प्रकर्ती का आधार लेता हूँ मैं तो बोलू कैसे शरीर बिगर तो बोलना होता नहीं तो बाप इस तन में आते हैं इनका नाम रखा है ब्रह्मा हम भी शूद्र से ब्रामन बने तो नाम बदलना ही चाहिए नाम तो तुम्हारे रखे थे वतन से बाबा ने नाम भेजे थे सबी के नाम रखे थे परन्तु उनमें से भी अभी देखो कहीं है ही नहीं इसलिए ब्रामनों की माला नहीं होती है बक्त माला और रुद्र माला गाई हुई है ब्रामनों की माला नहीं होती विश्नु की माला तो चली आई है सुक्ष्म वतन में विश्नु को चार भूजा वाला दिखाया है दो भूजा लक्षमी की, दो भूजा नारायम की बाप समझाते हैं मैं धोबी हूँ भाब कहें मैं धोबी हूँ मैं योग बल से तुम आत्माओं को शुद्ध बनाता हूँ फिर भी तुम विकार में जाकर अपना श्रिंगार ही गमा देते हो बाप आते हैं सबको शुद्ध बनाने आत्माओं को आकर सिखलाते हैं तो सिखलाने वाला जरूर यहां चाहिए ना पुकारते भी है आकर पावन बनाओ कपड़ा भी मेला होता है तो उनको धोकर शुद्ध बनाये जाता है तुम भी पुकारते हो ये पतीत पावन बाबा आकर पावन बनाओ आत्मा पावन बने तो शरीर भी पावन मिले तो पहली-पहली मूल बात होती है कौनसी? बाप का परीचय देना बाप का परीचय कैसे दे ये तो प्रश नहीं-नहीं पूछ सकते हैं तुमको भी बाप ने परीचे दिया है, तब तो तुम आए हो ना, बाप पास आते हो, बाप कहां है, इस रत में यह है अकाल तक्त, तुम आत्मा भी अकाल मूरत हो, यह सब तुम्हारे तक्त है, ब्रुकुटी का अकाल तक्त यात्मा का तक्त है, जिस पर तुम आत्मे विराजमान हो, वह है अकाल तक्त जड़ हो गया ना, तुम जानते हो मैं अकाल मूरत अर्थात नेराकार, जिसका साकार रूप नहीं है, मैं आत्मा अविनाशी हो, कब विनाश हो न सके, एक शरी छोड दूसरा लेता हूं, मुझ आत्मा का पाट अविन नाशी नूदा हुआ है, आज से 5000 वर्ष पहले भी हमारा ऐसे ही पाट शुरू हुआ था, वन वन सम्वत से हम यहां पाट बजाने घर से आते हैं, यह सत्युत का सम्वन्थ 1-1 होगा, तो बावा कहे हम घर से यहां पाट बजाने आते हैं, यह है ही 5000 वर्ष का वह तो लाखो वर्ष कह देते हैं, इसलिए थोड़े वर्षों का विचार में नहीं आता, तो बच्चे ऐसा कभी नहीं कह सकते, कौन सी बात? आज बाबा ने अंडरलाइन कराई, तो बच्चे ऐसा कभी नहीं कह सकते, कि हम बाप का परिचे किसको कैसे दें? ऐसे ऐसे प्रश्न पूछते हैं, तो वंडर लगता है, अरे तुम बाप के बने हो, फिर बाप का परिचे क्यों नहीं दे सकते हो? हमसाब आतमय हैं, वह हमारा बाबा है, सर्व की सदगती करते हैं, सदगती कभ करेंगे? यह भी तुमको अभी पता पड़ा है, कल्प कल्प, कल्प के संगम युप पर आकर सर्व की सदगती करेंगे, वह तो समझते हैं, दुनिया के लोग तो समझते हैं, अभी 40,000 वर्ष और पहले से ही कह देते नाम रूप से न्यारा है अब नाम रूप से न्यारी कोई चीज थुड़ी होती है पत्थर बित्तर का भी तो नाम है न तो बाप कहते मीठे मीठे बच्चो तुमाए हो बेहत बाप के पास बाप भी जानते हैं कितने धेर बच्चे हैं बच्चो को अभी हद और बेहत से भी पार जाना है हद और बेहत से भी पार जाना है सब बच्चो को देखते हैं जानते हैं इन सब को मैं लेने आया हूँ बाबा ये जानता है कि सब आत्माओं को मैं लेने आया हूँ सत्युग में तो बहुत थोड़े होंगे, कितना क्लियर है, इसलिए चित्रों पर समझाय जाता है, लौलिज तो बिल्कुल इजी है, बाकी मुश्किल कहां है, जान को समझना बड़ा आसान है, बाकी याद की यात्रा में टाइम लगता है, ऐसे बाप को कभी भूलना नहीं च जाइए, बाप केते मा में कम याद करो तो पावन बन जाएंगे, मैं आता ही हूँ पतीत से पावन बनाने, तुम अकाल मुरत आत्माएं सब अपने अपने तक्त पर विराजमान हो, बाबा ने भी इस तक्त का लोन लिया है, इस भागेशाली रत में, बाबा कहे, इस भाग प्रवेश होते हैं, कोई कहते हैं, परमात्मा का नाम रुप नहीं है, यह तो हो ही नहीं सकता, बाबा कहें कहो, यह तो हो ही नहीं सकता, उनको पकारते हैं, महिमा गाते हैं, तो जरू कोई चीज तो है न, कमो प्रदान होने करण कुछ भी समझते नहीं, बाप समझाते हैं मीठे मीठे बच्चो, इतने 84 लाख योनिया तो कोई होती नहीं, ऐही 84 जन्म, उनर जनम भी सबका होगा, ऐसे थोड़ी ब्रह्म में जाकर लीन होंगे वा मोक्ष को पाएंगे, यह तो बना बनाया ड्रामा है, एक भी कम जास्ती नहीं हो सकता, इस अनादी अविनाशी ड्रामा से ही फिर छोटे छोटे ड्रामा वा नाटक बनाते हैं, इसको देख कर कहीं बाबा कहें, छोटे छोटे नाटक वा ड्रामा बनाते हैं, वह है विनाशी, अभी तुम बच्चे बेहद में खड़े हों, तुम बच्चों को यह नॉलेज मिली हमने कैसे 84 जन्मल यह है, अभी बाप ने बताया है, आगे किसको पता नहीं था, रिशी मुनी भी कहते थे, क्या कहते थे, हम नहीं जानते हैं, भाप आते ही है संगम यूग पर, इस पुरानी दुनिया को चेंज करने, ब्रह्मा द्वारा नई दुनिया की स्थापना फिर से करते हैं वह तो लखो वर्ष कह देते हैं कोई बात याद भी न आ सके महाप्रलय भी कोई होती नहीं बाप राजयोग सिखलाते हैं फिर राजाय तुम पाते हो इसमें तो संशे की कोई बात ही नहीं तुम बच्चे जानते हो, पहले नंबर में सबसे प्यारा है कौन? दावा कहें, तुम बच्चे जानते हो, पहले नंबर में सबसे प्यारा कौन है? बाप, तिर नेक्स्ट प्यारा है सिक्रिष्न. सबसे पहले नंबर में प्यारा है बाप फिर next प्यारा है सिक्रिष्न तुम जानते हो सिक्रिष्न है स्वर्ग का पहला प्रिंस नंबर वन वही पिर 84 जन्म लेते हैं उसके ही अंतिम जन्म में प्रवेश करता हूं अब तुमको पतीद से पावन बनना है पती पावन बाप ही है पानी की नदिया थोड़ी पावन कर सकती है यह नदिया तो सत्युग में भी होती है वहां तो पानी बहुत शुद्ध रहता है किचड़ा आदी कुछ नहीं रहता यहां तो कितना किचड़ा पड़ता रहता है बाबा का देखा हुआ है उस समय तो ग्यान नहीं था अभी wonder लगता है पानी कैसे पावन बना सकता है तो बाप समझाते हैं क्या समझाते हैं मीठे बच्चे कभी भी मूझों नहीं कि बाप को याद कैसे करें दो बात में आज बाबा कहें बच्चों को मूझणा एक तुम बाप का परिचे कैसे दे दूसरा बाप को याद कैसे करे अरे तुम बाप को याद नहीं कर सकते हो वह है कुख की संतान तुम हो adopted बच्चे adopted बच्चों को जिस बाप से मिलकैत मिलती है उनको भूल सकते हैं क्या बेहत के बाप से बेहत की मिलकैत मिलती है उनको भूलना थोड़ी चाहिए लौकिक बच्चे बाप को भूलते हैं क्या परन्तु यहां क्या होता है बाबा कहे यहां माया का ओपोजिशन होता है माया के युद्ध चलती है सारी दुनिया करम ख्षेत रहे आत्मा इस शरीम में प्रवेश कर यहां करम करती है बाप कर्म अ कर्म विकर्म का राज समझाते है यहां रावन राज्य में कर्म विकर्म बन जाते है वहां रावन राज्य ही नहीं तो कर्म अ कर्म हो जाते हैं विकर्म कोई होता ही नहीं स्वर्ग में विकर्म कोई होता ही नहीं यह तो बहुत सहज बात है यहां विकर्म क्यों होता है बाबा कहे यहां रावन राज्य में कर्म विकर्म होते है इसलिए विकर्मों का डंड भोगना पड़ता है तो बाबा के बनने के बाद भी इतनी भोगना क्यों तो बाबा कहे सुक्ष्म में रावन राज्य में कर्म विकर्म बने हैं, तो उसका डंड भोगना पड़ता है, ऐसे थोड़ी कहेंगे रावन अनादी है, नहीं, आधा कल्प है रावन राज्य, आधा कल्प है राम राज्य, तुम जब देवता थे, तो तुम्हारे कर्म अकर् होते थे, अब यह है knowledge, बच्चे बने हो, तो फिर पढ़ाई भी पढ़नी है, बस फिर और कोई धन्दे आदी का ख्याल नहीं आना चाहिए, दावा कई यहां बैठे हैं, तो बाहर के कोई भी धन्दे आदी का ख्याल नहीं आना चाहिए, परन्तु ग्रहस्त व्यवहर में रह आते दंदा आदी भी करने वाले हैं, तो बाब कहते हैं कमल फूल समाहन रहो, ऐसे देवता तुम बनने वाले हो, वह निशानी विश्नु को देवी है, क्योंकि तुमको शोभ हैसको अलंकार तुमको शोभ हैस्तॉर उनको शोभ Tu वही विष्णु के दो रूप लक्ष्मी नारायन बनने वाले हैं, वह ही अहिंसा पर्मो देवी बेव का धर्मु ना कोई विकार की काम कटारी होती, ना कोई लडाई जगडा आदी होता, तुम डबल अहिंसक बनते हो, सत्यु के मालिक थे, नामी है बोल्डन एज, कंचन आत्मा और काया दोनों कंचन बन जाती है, कंचन काया कौन बनाते हैं, बाबा कहें कंचन काया कौन बनाते हैं, बाब, अभी तो आईरन एज है ना, अब तुम कहते हो सत्यु पास हो गया है, कल सत्यु था ना, तुम राज्य करते थे, तुम नौलेज़फुल बनते जाते ह सब तो एक जैसे नहीं बनेंगे, सभी ज्यान एक समान नहीं उठाएंगे, अच्छा, मिठे मिठे सी किलदे बच्चो प्रती, मात्पिता बाप दादा का यात्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते, हम सभी रुहानी बच्चो की रु शुक्रिया बाबा, शुक्रिया आज की मुर्ली से धाना के लिए मुख्यसार है, पहली पॉइंट, मैं आत्मा अकाल तक पनशीन हूँ, इस स्मृती में रहना है, अद और बेहद से पार जाना है, इसलिए हदों में बुद्धी नहीं फसानी है, दूसरी पॉइंट, मिलकायत मिलती है, इस नशे में रहना है, कर्म अकर्म विकर्म की गती को जान विकर्मों से बचला है, पढ़ाई के समय दंदे आदी से बुद्धी निकाल देनी है, जब पढ़ाई करने बैठे हो, तो बाबा कहे दंदा दोरी याद नहीं आना चाहिए, आज का बाबतादा का मधरवरदान हम बच्चो के प्रती है, श्रीमत की लगाम को टाइट कर, मन को वश करने वाले बालक सो मालिक भवव, श्रीमत की लगाम को टाइट कर मन को वश करने वाले बालक सो मालिक भवव दुनिया वाले कहते हैं मन घूड़ा है जो बहुत तेज भागता है लेकिन आपका मन इधर दर भाग नहीं सकता क्यों? क्योंकि श्रीमत का लगाम मजबूत है जब मन बुद्धी साइड सीन को देखने में लग जाती है तो लगाम धीला होने से क्या होगा? लगाम धीला होने से मन चंचल होता है इसलिए जब भी कोई बात को मन चंचल हो तो श्रीमत का लगाम काइट करो तो मनजिल पर पहुँच जाएंगे बालक सो मालिक को इस मृती से अधिकारी बन मन को अपने वश में रखो आज का स्लोगन है सदा निश्चाई हो कि जो हो रहा है वो भी अच्छा और जो होने वाला है वो और भी अच्छा तो अचल अडोल रहेंगे अचल अडोल रहेंगे अच्छा ओम शाद